मुझे लगता है कि बहुत अद्भुत क्षण है। जी। अयोध्या में भगवान राम का मंदिर पुनर्प्रतिष्ठापित कब होगा, यह प्रश्न 500 वर्षों से भारत में गूंजता रहा। पचासियों पीढ़ियां खप गई। आज से कुछ वर्ष पहले जब मैं इस विषय पर सोचता था तो मुझे महाराज जनक का राजभवन याद आता था कि सीता स्वयंवर का दृश्य था और जब तमाम योद्धा महावीर भगवान आशुतोष के धनुष को नहीं हिला पाए तो महाराज जनक ने कहा निराशा में कि तजहु आस निज गृह गृह जाऊ, लिखा न विधि वैदेह विवाह, कि अपने अपने घर जाओ, लगता विधाता ने वैदेही के भाग्य में विवाह नहीं लिखा। तब राम प्रकट होते हैं और उसके आगे की कहानी पता ही है। प्रत्यंचा चढ़ाते हैं, धनुष भंग होता है और <clears throat> माता जानकी उनकी पत्नी के रूप में उनके साथ आती। वैसी स्थिति राम जन्मभूमि स्थान पर रामलला के मंदिर को लेकर भी बनी। कई बार हिंदुस्तान के मन में निराशा आई, लेकिन फिर नूर की एक बूंद है जो सदियों से बहा करती है। उस नूर की बूंद ने हिंदुस्तान की आत्मा को यह शक्ति दी कि संघर्ष करिए। वो संघर्ष जमीन पर भी हुआ, वो संघर्ष आजादी के बाद राजनीतिक आंदोलनों की शक्ल में हुआ, उस संघर्ष के तहत जेल यात्राएं हुई, उस संघर्ष के तहत तमाम नौजवानों ने अपने प्राणों की आहुति दी उस महायज्ञ में। कोठारी बंधु मुझे याद आते हैं। मैंने 6 दिसंबर देखा, 30 बरस से इस आंदोलन से को एक पत्रकार के नाते देख रहा हूं। मैंने 6 दिसंबर भी देखा और मेरी, मैंने लिब्राहन कमीशन में जाके 2 बार मेरी पेशी भी हुई, गवाही भी दी, और अंततः वही हुआ जो महाराज जनक के राजभवन में हुआ था कि सीता स्वयंवर, वो दिन आ गया। साधु संतों का आशीर्वाद, भारत के पुण्यों का संचित फल, उमगी अवध अंबुद कहूं आई। तो गोस्वामी जी ने कहा, वैसी छटा दिख रही है अयोध्या में। ये मंदिर अद्भुत होगा, इसलिए नहीं कि बहुत बड़े परिसर में बन रहा है, इससे बड़े परिसर में मंदिर है भारत में ही। दक्षिण भारत में 250 एकड़ तक के परिसर के मंदिर हैं भारत में पहले से। लेकिन इतना बड़ा संघर्ष किसी मंदिर के साथ नहीं जुड़ा, इतना बड़ा संघर्ष किसी मंदिर के साथ नहीं जुड़ा जितना बड़ा संघर्ष रामलला के मंदिर के साथ जुड़ा है।